नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का 15 जून 2018 के करंट अफेयर्स की इस वीडियो में। और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से इस लाल कलर के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है वो घंटे के आइकन को जरूर से जरूर क्लिक कर लें। सो, हमेशा की तरह इस वीडियो का PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। PDF जरूर डाउनलोड कर देना रिवीजन करने के लिए, और इस वीडियो के लिए एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है। सो गाइस, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो देखो इसके ऑप्शन है भोपाल, बड़ोदरा, अहमदाबाद, रायपुर। तो इसमें से सही आंसर हो जाएगा रायपुर। और रायपुर आपका कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है छत्तीसगढ़ में। अब देखो यहाँ पर ये जो इंटीग्रेटेड command and control centre है, इसका नाम आपने बहुत दिनों से सुन रहे होंगे। ये केवल और केवल जितने भी स्मार्ट सिटीज़ हैं वहाँ पर डेवलप किया जा रहा है, स्मार्ट सिटीज़ के प्रोग्रेस को कंट्रोल करने के लिए, उसको मेज़र करने के लिए। तो यहाँ पर देखो मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ, माननीय प्रधानमंत्री जी इसका उद्घाटन करते हुए, और साथ में है छत्तीसगढ़ के सीएम। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे ये जो सेंटर बना है ये एक इस तरीके से दसवां ऐसा अपने आप में दसवां स्मार्ट सेंटर बना है। इसके अलावा नौ शहरों में पहले से ही इस सेंटर को डेवलप किया जा चुका है। कौन-कौन से शहर हैं? अहमदाबाद, बड़ोदरा, सूरत, पुणे, नागपुर, राजकोट, विशाखापत्तनम, भोपाल, काकीनाडा। और ये इस तरीके से धीरे-धीरे कर कर पूरे देश में जितने भी स्मार्ट सिटी हैं हर जगह डेवलप किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोयला मंत्रालय के सचिव के रूप में प्रभार संभाला है? डॉक्टर इंदरजीत सिंह, यशवंत सिन्हा, सुशील कुमार, डॉक्टर सुरजीत सिंह जी। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर इंदरजीत सिंह। इन्होंने कोयला मंत्री के सचिव के रूप में इस समय पदभार संभाला है। इस समय कोयला मंत्री कौन है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं मैं इंदरजीत सिंह की फोटो दिखा दे रहा हूँ, जिन्होंने कोयला मंत्रालय में सचिव के रूप में अभी पद संभाला है। और इसमें ऑप्शन में एक सुशील कुमार ऑप्शन था। सुशील कुमार इंदरजीत सिंह से पहले सुशील कुमार जी उस पद पर थे, जिसके बाद में इंदरजीत सिंह ने उस पद को संभाला है। तो मैं आपको बता देता हूँ, हाल ही में कोयला मंत्री का पद ले रखा है डॉक्टर पीयूष गोयल जी ने, तो ये पीयूष गोयल इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सी आर आई एस जिसको बोलते हैं क्रिस, सी आर आई एस ने कैशलेस टिकट के लिए किस नाम से मोबाइल ऐप विकसित किया है?
अटसन mobile, unstoppable, get meter ticket, my ticket. तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, इसका आंसर हो जाएगा अटसन मोबाइल। अभी तक आपने देखा होगा जो आप टिकट बुक करते हैं तो एक तो होता है कि आप रिजर्वेशन वाली सीट बुक करते हैं, एक होता है कि बिना रिजर्वेशन वाला। तो जो रिजर्वेशन वाला सीट बुक करने के लिए है तो प्ले स्टोर पर आपको पहले से ही बहुत सारे ऐप मिल जाएंगे और गवर्नमेंट की तरफ से भी ऐप मिल जाएंगे। लेकिन जो अनारक्षित टिकट होती है, जो आपको प्लेटफॉर्म टिकट हो गई, ये आपको प्लेटफॉर्म या प्लेटफॉर्म के पास में मिलती है। तो उसको बुक करने के लिए अब एक नया अटसन मोबाइल करके एक ऐप डेवलप किया है, जिसमें आप अनारक्षित वाली लोकल एरिया में ट्रेवल करने के लिए इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है, जिससे कि आप घर बैठे ही इसमें टिकट बुक कर सकते हैं। देखिए इसमें सेंटर क्रिस जो है इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये पूछ लिया जाता है। Centre for railway information system, ये इसका फुल फॉर्म है। इसके अलावा जो अनारक्षित टिकट आप बुक करेंगे यहाँ पर उसको रद्द भी कर सकते हो। सीजन में प्लेटफॉर्म का नवीनीकरण और रद्द करने जैसी सारी सुविधाएं उसमें उपलब्ध होंगी और उस टिकट को रद्द करने पर आपको फाइन भी भरना पड़ेगा। इसके अलावा वर्तमान में रेल मंत्री कौन है ये आप सभी को पता है, पीयूष गोयल। और भारत स्वतंत्र स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री अगर पूछे जाएं तो जॉन मथाई इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मई महीने में मुद्रा स्फीति पंद्रह चौदह महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। तो उस स्तर का नाम आपको नंबर आपको बताना है कि कितने प्रतिशत पहुंच गई है। इस टाइप के क्वेश्चन IBPS PO में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, जिसमें केवल डिजिट बतानी होती है, तो इसको याद रखना आसान नहीं होता है। इसका आंसर हो जाएगा four point four three, four point four three. कुछ ना कुछ दिमाग में आपको बनानी पड़ेगी, जैसे यहाँ चौदह में यहाँ पर चार है तो यहाँ पर दो बार चार आ रहा है, तो इस तरीके से दिमाग में बिठा लीजिए तो आपको याद हो जाएगा। एक बार फिर से बता देता हूँ, मुद्रा स्फीति चौदह महीने में four point four three percent हो गई है। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री ने वियतनाम के पहले किस रक्षा पीएसयू कार्यालय का उद्घाटन किया है? सबसे पहला वियतनाम में सबसे पहला कौन सा पीएसयू का कार्यालय बना है? बीईएल, डीआरडीओ, इसरो या नन ऑफ these? तो देखो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बीईएल, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड इसका फुल फॉर्म होता है। और इस समय रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन जी। उन्होंने वियतनाम में बीईएल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का पहला ऑफिस बनाया है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, निर्मला सीतारमन जी हैं जो कि इस समय की रक्षा मंत्री हैं, बीईएल के पहले ऑफिस को वहाँ पर सेटअप करती हुई। इसके अलावा यहाँ पर एक टर्म यूज हुआ है वियतनाम, तो हम देखेंगे वियतनाम की राजधानी क्या होगी। वियतनाम की राजधानी है हनोई और वहाँ की मुद्रा है वियतनामी डोंग, ये वहाँ की मुद्रा हो जाएगी।
तो एक बार फिर से बता देता हूँ कि वियतनाम में पहला पीएसयू जो रखा गया है वो है बेल का कार्यालय, बीईएल का। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य पुलिस के लिए दो महिला बटालियनों का गठन को मंजूरी दे दी गई है? तो देखो कौन से राज्य के लिए दो महिला बटालियन बनाई जाएंगी, ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर के लिए दो महिला बटालियन का गठन किया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर ए लिखा है, इसको नहीं, आपको ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हुआ, जम्मू कश्मीर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्र सरकार की उड़ान योजना के अंतर्गत रायपुर से किस स्थान तक यात्री विमान सेवा का सेवा शिलान्यास किया है? तो देखो रायपुर से उज्जैन, जगदलपुर, चंडीगढ़, मैसूर, तो इनमें से सही आंसर हो जाएगा जगदलपुर। रायपुर से जगदलपुर तक के लिए उड़ान के लिए ये शिलान्यास किया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी देश भर में अगले दो तीन वर्षों में कितने डोपलर रडार जोड़ेगा? तो देखो कितने डोपलर रडार जोड़े जाएंगे, इसका सही आंसर हो जाएगा सत्ताईस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्ताईस नए डॉपलर रडार जोड़े जाएंगे। किसके द्वारा ये जोड़े जाएंगे? आईएमडी के द्वारा, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी कि भारत मौसम विज्ञान विभाग। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2018 का आयोजन होगा? तो देखो नब्बे का आंसर हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डी हो जाएगा, यानी कि नेपाल में। किस देश में, देखो यहाँ पर बता देता हूँ, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर होगा? नेपाल में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा कितने क्लस्टरों में सोलर चरखा मिशन आरंभ किया जाएगा? तो देखो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पचास। फिर से बता देता हूँ, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा कितने क्लस्टरों में सोलर चरखा मिशन आरंभ किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पचास, फिफ्टी इसका आंसर हो जाएगा। सो गाइस हमेशा की तरह आज की क्विज यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। क्विज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, वैश्विक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2018 भारत को कौन सा स्थान मिला है वैश्विक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में? हाल ही में, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने नेपाल को कितने ने, मिलियन नेपाली रुपए प्रदान करने का वादा किया है? तो जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। अगला क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी लोगों को देना है, कौन सा देश पहले B I M S T C सैन्य व्यायाम की मेजबानी करेगा? भारत, नेपाल, बांग्लादेश या भूटान? इसका आंसर आप लोग जल्दी से बता दीजिए।
अगला प्रश्न जिसका आंसर देना है, केवीआईसी ने कश्मीर में मधुमक्खी बक्से वितरित करते हुए विश्व रिकॉर्ड बनाया है। कितने बक्से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं? इनमें से आपको एक आंसर चूज करना है। सो गाइज, सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आंसर ज़रूर देना, मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के कमेंट देख के, आपका पार्टिसिपेशन देख के, और एक वीडियो में एक लाइक तो बनता है, सो that मुझे मोटिवेशन मिले ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इस घंटे के आइकन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you for watching this video guys, thanks a lot. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें सो that आपके दोस्तों तक ये वीडियो आराम से पहुंच सके।